अमिताब बच्चन इन दिनों अपनी अपकमिंग फिल्म पिंक को लेकर चर्चा में है फिल्म में वो वुमेन एमपावर्मेंट की बाह करते नजर आएंगे पिंक के प्रोमोशन के दौरान भी अमिताब महलाओं के अधिकारों पर बेहत जोर देते नजर आ रहे हैं प्रोमोशन के दौरान उन्होंने फिल्म पिकू से जड़ा एक ऐसा खुलासा किया जिसे सुन आप चौख जाएंगे फिल्म पिकू में अमिताब बच्चन ने दिपिका पादू को उनके बिमार पता का करदार निभाया था फिल्म में पीकू का किरदार दीपिका ने निपाय था लेकिन अमिताब बच्चन के किरदार को भी लोगों ने काफी पसंद किया अमिताब ने बताये कि फिल्म में काम करने के लिए दीपिका को प्रोड्यूसर ने उनसे जादा पैसे दिये थे अमिताब बच्चन ने पिंक की प्रमोशन के दौरान एक सवाल का जवाब देते हुए कहा मुझे नहीं पता कि यहां ये कहना उचित है या नहीं लेकिन हालात ऐसे बने की ऐसा हुआ पीकू के लिए दिपिका को मुझसे ज़ादा फीज दी गई थी ऐसा दो वज़ा से हुआ पहली वज़ा वो फिल्म के लिए मुझसे ज़ादा महत्वपून थी दूसरी वज़ा मैं लंबे समय से काम कर रहा हूँ इसलिए मैंने अपना प्राइस टैक खो दिया है बता दें कि पीकू की रिलीज के बाद अमिताब और दिपिका के बीच अनबन की खबरे सामने आई थी दिपिका ने पीकू की सक्सिस पार्टी दी थी जिसमें अमिताब बच्चन नजर नहीं आये थे कहिए इस अनबन के पीछे फीस कारण तो नहीं था